नमस्कार दोस्तों, मैं चंदन कुमार एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Sahosoft solutions पर, और आप देख रहे हैं हमारा angular seven का फुल ट्यूटोरियल। दोस्तों, जैसा कि इस सीरीज के पिछले वीडियो में हमने प्री लोडिंग के बारे में देखा कि angular seven के अंदर प्री लोडिंग का क्या कंसेप्ट होता है, इसको कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं, कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं और इसका क्या इफेक्ट होता है एप्लीकेशन में। इन सारे चीज़ों को हमने डिटेल्स में डिस्कस किया और प्रैक्टिकल करके भी देखा। और आज आपके लिए जो दोस्तों वीडियो लेकर आए हैं उसमें हम ये देखेंगे कि प्री लोडिंग को हम अपने अकॉर्डिंग कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं, किस तरीके से हम कस्टम प्रीलोडिंग स्ट्रेटेजी को यूज करते हैं, राइट। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं इस वीडियो ट्यूटोरियल को स्टार्ट करूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन पर क्लिक कर लें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके यूट्यूब ऐप और ईमेल में मिलती रहे। दोस्तों, एक चीज़ और आपको बताते चलूँ कि अगर आप डेटाबेस रिलेटेड वीडियो देखने में इंटरेस्टेड हैं तो हमारा एक और चैनल है जिसका नाम है D B M S by Sahosoft solutions, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। हम उसमें डेटाबेस रिलेटेड बहुत सारे वीडियो डालते हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा एक बार जरूर आप विजिट कीजिए। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो ट्यूटोरियल को। दोस्तों, कस्टम प्रीलोडिंग हमें अलाउ करता है कि हम अपने मॉड्यूल को लोडिंग का जो कंसेप्ट है, कॉन्फ़िगरेशन है, उसको हम कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे दोस्तों मेरे पास ऐसा कुछ रिक्वायरमेंट है कि हम कुछ मॉड्यूल को, फीचर मॉड्यूल को हम एट ए टाइम, जैसे कि एप्लीकेशन स्टार्ट हो उसके बाद लोड कर दें, बाकी हम ऑन डिमांड पर लोड करें, राइट। तो उसको हम कस्टमाइज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। किस तरीके से करते हैं मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा इस वीडियो में। आप पूरे मैंने कुछ स्टेप बना रखा है कि उस स्टेप को आप समझ लेंगे तो आप, आप इजीली अपने एप्लीकेशन को प्रीलोडिंग में कस्टमाइज कर सकते हैं और अपने एप्लीकेशन को कन्वर्ट कर सकते हैं कस्टम प्रीलोडिंग में, राइट। दोस्तों, इसमें क्या होता है, एंगुलर हमें एंगुलर क्या करता है कि हमें एक क्लास प्रोवाइड करता है जिसका नाम है प्रीलोडिंग स्ट्रेटेजी क्लास। उसी को यूज करके हम बनाते हैं। तो जो इस क्लास में होता क्या है दोस्तों कि हम प्रीलोड में राउट की कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, राइट। तो इसका क्या कंसेप्ट होता है इसको हम देखेंगे आगे कि Angular provide preloading strategy class using which we can create custom preloading strategy, right. तो इसके लिए क्या होता है दोस्तों, हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे इसमें कि पहला स्टेप होता है ये दोस्तों कि जब हम राउटिंग की कॉन्फ़िगरेशन कर रहे होते हैं तो मान लो दोस्तों अगर आपका एप्लीकेशन ऑलरेडी लेजी लोडिंग में कॉन्फ़िगर है तो आपके पास ये राउटिंग कॉन्फ़िगरेशन दिखेगा इस तरीके से, जो नीचे मैंने एक सिंटेक्स बनाकर रखा है, आप देख सकते हैं। तो इसमें हमें क्या करना होगा, यहाँ पर ये दिख रहा है आपको डाटा, डाटा में प्रीलोड ट्रू कर देंगे, मीन्स कि जिस जिस लोड चिल्ड्रन का जो पाथ दिया हुआ है, जिस जिस पाथ में हम डाटा प्रीलोड ट्रू करेंगे वो क्या करेगा कि प्रीलोड में कन्वर्ट हो जाएगा। वो उसी टाइम एप्लीकेशन स्टार्ट होने के बाद ही अकॉर्डिंग टू प्रीलोड लोड हो जाएगा।
राइट। तो दोस्तों इसी डाटा को, ये जो डाटा प्रीलोड ट्रू लिखा हुआ है, इसको हम सर्विस में चेक करेंगे, जहां जहां ट्रू मिलेगा, राइट, उसको उसी टाइम लोड कर देगा, और जहां ट्रू नहीं मिलेगा उसको ऑन डिमांड लोड करेगा, जो कि लेजी लोडिंग का कंसेप्ट है, राइट। तो ये आप समझ लीजिए कि जहां जिस जिस मॉड्यूल को हमें according to preloading load कराना है तो वहां पर हम प्रीलोड ट्रू कर लेंगे, राइट। उसके बाद दोस्तों सेकेंड स्टेप पे मैंने आपको बताने की कोशिश किया है कि हम सर्विस क्रिएट करेंगे, राइट। और सर्विस में अब क्या आप देख रहे हैं यहाँ पर कि कि हम प्री लोडिंग स्ट्रेटेजी क्लास को इम्प्लीमेंट करेंगे और प्री लोड मेथड जो है उसको ओवरराइट कर देंगे। और यहाँ पर हम चेक करेंगे, आप देख रहे हैं कि डेटा में प्री लोड है, मीन्स कि जिसका जहाँ जहाँ प्री लिखा हुआ ट्रू है तो वहाँ उस उस पाथ को लोड कर देगा, अन्यथा क्या करेगा इसमें उसको नल रिटर्न कर देगा। मीन्स कि यही सर्विस चेक कर लेगा कि किस किस पाथ में किस किस लोड चिल्ड्रेन में प्री लोड ट्रू लिखा हुआ है, राइट। तो वो डेटा जो हमने अभी सेट किया वो डेटा यहाँ पर आपको मिल जाएगा, यहाँ पर हम चेक कर लेंगे और उसको हम इनेबल कर देंगे, लोड कर देंगे, और बाकी को हम नल करेंगे। तो क्या होगा कि ऑन लेजी लोड के कंसेप्ट पर ऑन डिमांड लोड होगा, राइट। तो दोस्तों मान लीजिए हमने क्या किया है कि राउट्स का कॉन्फ़िगरेशन किया है, राइट। यहाँ पर हमने ट्रू कर दिया और यहाँ पर हमने पर्सन जो पाथ है, पर्सन जो मॉड्यूल है उसके लिए हमने प्रीलोड ट्रू कर दिया है, और जो हमारा एड्रेस है मॉड्यूल उसके लिए हमने कुछ नहीं लगाया, प्रीलोड ट्रू नहीं किया। तो ये जो पर्सन जो है क्या करेगा, या सर्विस में चेक कर लेगा, वहां पर ट्रू मिल जाएगा इसको। तो क्या करेगा उसको कि एप्लीकेशन स्टार्ट होते ही इसको लोड कर देगा पर्सन मॉड्यूल को, और इस एड्रेस को लोड नहीं करेगा। जब एड्रेस पर क्लिक करेंगे तब ऑन डिमांड लोड करेगा, जो कि लेजी लोड का कंसेप्ट है। तो यहाँ पर हम कस्टमाइज कर रहे हैं अपने तरीके से, राइट। दोस्तों अगला स्टेप में ये होता है कि हम यहाँ पर कस्टम प्रीलोडिंग स्ट्रेटेजी में हमें करना क्या होता है कि जब हम ऐप डॉट मॉड्यूल होता है, जो राउटर मॉड्यूल होता है, उसके अंदर हम क्या करते थे, प्रीलोड स्ट्रेटेजी में प्रीलोड को असाइन करते थे। लेकिन अब हम यहाँ पर कस्टम प्रीलोडिंग स्ट्रेटेजी को, जो कि हमारा सर्विस है, उसको हम यहाँ पर असाइन कर देंगे, राइट। तो ये क्या करेगा कि इसको कॉल करेगा, वो चेक करके उन्हीं उन्हीं मॉड्यूल को लोड करेगा, राइट। उसके बाद हमें क्या करना होता है, आपको जैसा कि पता है पहले से ही कि जो भी हम सर्विस बनाते हैं उन सर्विस को हमें एनजी मॉड्यूल के अंदर, प्रोवाइडर के अंदर हमें क्या करना होता है, रजिस्टर करना होता है, डिक्लेयर करना होता है। तो प्रोवाइडर के अंदर हम यहाँ पर रजिस्टर कर दिए, राइट। तो ये होता है स्टेप। अब इसी स्टेप को फॉलो करके हम आपको प्रैक्टिकल करके देखे दिखाएंगे और समझेंगे, डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से हम अपने एप्लीकेशन को कन्वर्ट कर लेते हैं, जो कि हमारा ऑलरेडी लेजी लोडिंग में है, उसको हम प्री लोडिंग में कन्वर्ट करना है। तो हम स्टेप बाय जो स्टेप हमने अभी यहाँ दिखाया उसी स्टेप को फॉलो करके आपको दिखाएंगे कि हम अपने एप्लीकेशन को कन्वर्ट कर लेंगे और उसका इफेक्ट भी आपको दिख जाएगा। इससे आपका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो इसको लास्ट तक देखिए। तो चलिए चलते हैं प्रोजेक्ट की तरफ।
हम ये हमारा प्रोजेक्ट है, आपको थोड़ा सा अलग सा दिख रहा होगा क्योंकि हमने just V S code का हमने यहाँ से थीम चेंज कर रखा है। आप भी अपना यहाँ थीम कलर का थीम चेंज कर सकते हैं, बहुत सारे थीम होते हैं, आप जिस थीम में आप काम करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। तो यही हमने थीम चेंज किया है ताकि थोड़ा सा एच डी में दिखे। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमने क्या बताया कि हमें पहले से ही हमने क्या किया दोस्तों कि एक एड्रेस नाम का मॉड्यूल ऐड कर रखा है, राइट। और इसका कॉन्फ़िगरेशन आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर डाल रखा है, राइट। तो यहाँ पर दोस्तों हमने क्या किया कि ये जो डेटा है ये हमने दो के लिए रख लिया है, कंपनी के लिए और पर्सन के लिए, राइट। और एड्रेस में हमने इसको नहीं लगा रखा है, राइट। अब क्या करेंगे दोस्तों कि इसके लिए हमें करना क्या होता है कि यहाँ पर हमारा प्री लोडिंग है, तो इसके लिए हमें क्या किया है दोस्तों कि यहाँ पर हमने बना रखा है, सर्विस बना रखा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर प्री लोडिंग स्ट्रेटेजी का हमने सर्विस बना रखा है ये, राइट। इसको हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे। जैसा कि मैंने अभी पहले ही बता दिया हमने कि एक सर्विस बनाते हैं, उसमें हम क्या करते हैं कि प्री लोड स्ट्रेटेजी को हम इम्प्लीमेंट करते हैं और सेम कोड यहाँ पर हमने लिख रखा है, राइट। तो यहाँ पर क्या करेगा दोस्तों कि ये राउट डॉट डाटा और राउट डॉट डाटा प्रीलोड को चेक करेगा। कहाँ से चेक करेगा, हमारे app dot routing dot module T S file से। यहाँ पर किसके किसके अंदर है, जिसके जिसके अंदर ये लाइन मिलेगा यही चेक कर रहे हैं। यहाँ पर जो लोड मिल रहा है तो क्या करेगा कि लोड कर देगा, राइट। और हमने आपको दिखाने के लिए यहाँ पे क्या कर लिया है, कंसोल डॉट लॉग में राइट कर लिया है कि ताकि कंसोल में आपको दिखा सको कौन कौन सा तरीके से लोड हो रहा है रन कराने के बाद, राइट राइट। और जिसमें जिसमें नहीं मिलेगा तो उसको नल रिटर्न कर देगा। तो इसमें देख सकते हैं कि आप कंपनी में पर्सन में लाइन मिलेगा, कंपनी मिलेगा और एड्रेस में नहीं मिलेगा और कंटेक्टर्स में। तो ये क्या करेगा, ऑन डिमांड लोड करेगा इसको। और कंटेक्टर्स कोई मॉड्यूल नहीं है, ये तो ऐसे हमने टी एस फाइल बना रखा है यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई टी एस फाइल है, तो इसके लिए कोई लोडिंग का तो कोई कंसेप्ट आता ही नहीं है, राइट। तो अब अगली बात आती है दोस्तों कि हमें यहाँ पर चेंज करना होगा। क्या हमें चेंज करना होगा, यहाँ पर सर्विस का देना होगा और इसको हम अगर सर्विस यहाँ देते हैं तो इसको हमें इंपोर्ट भी करना होगा। इसको राइट क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा इंपोर्ट हो गया ये। अब हमारा इस इसका कोई मतलब नहीं बनता, इसको हटा भी सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, राइट। ये लाइन क्योंकि हमें तो प्रीलोड मॉड्यूल लेकर आप यहाँ पर हम कमेंट भी कर सकते हैं इसको, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अब हमने कस्टम प्रीलोडिंग स्ट्रेटजी को यूज कर रहे हैं, राइट। और अगली बात तो दोस्तों कि इसको हमें प्रोवाइडर्स में ऐड करना होगा, राइट। यहाँ पर हमें क्या करना होगा, कॉमा लगाकर प्रोवाइडर्स होता है आपको पता ही है, प्रोवाइडर्स के अंदर हमें डालना होगा इसको। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, एरे के अंदर ये डाल देंगे, राइट। अब क्या होगा दोस्तों कि अगर हम इसको हम सेव करते हैं, अभी कुछ एरर आ रहा है एक्सपेक्टेड यहाँ पर, यहाँ पर कॉलम, यहाँ पर प्रोवाइडर्स के बाद यहाँ पे कॉलम होना चाहिए, यही एरर दिखा रहा है। अब हम सेव करेंगे तो हमारा रन कर जाएगा, कंपाइल सक्सेसफुली। अब हम इसको अगर ब्राउजर में देखते हैं दोस्तों तो हमारा वो कंसेप्ट दिखेगा यहाँ पर। अगर यहाँ पर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो अब हम यहाँ पर अगर इंस्पेक्ट करके देखते हैं दोस्तों कंसोल के अंदर, कंसोल के अंदर आप देख सकते हैं कि app module as per pre loading scenario, आप यहाँ देख सकते हैं कि ऐप मॉड्यूल पहले लोड हुआ, उसके बाद एप्लीकेशन हमारा स्टार्ट हुआ, उसके बाद कंपनी को लोड किया और पर्सन को लोड किया, कंपनी मॉड्यूल को loaded, person module loaded, right. मतलब कि कंपनी और पर्सन जिसके जिसके अंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं जिस जिस कॉन्फ़िगरेशन में जिसके अंदर कंपनी के अंदर ये हमने डेटा लगा रखा है और ये डेटा लगा रखा है कंपनी का और पर्सन के अंदर, इसको चेक कर रहा है हमारे यहाँ पर इस सर्विस में कि जिसका इसका ट्रू है तो उसको यहाँ पर लोड कर दे रहा है और ये हमारा कंसोल में राइट भी कर रहा है कि प्रीलोड पाथ है, राइट। यहाँ पर देख सकते हैं दोनों को राइट कर दिया और ये दोनों को लोड कर दिया। अब जैसे ही अब इस पर हम क्लिक करेंगे ये हमारा वर्क कर रहा है, लेकिन दोबारा लोड नहीं कर रहा क्योंकि ऑलरेडी ये लोडेड है। पर्सन पर क्लिक करते हैं तो ये भी हमारा वर्क कर रहा है, ऑलरेडी लोडेड है। जैसे ही हम दोस्तों एड्रेस पर क्लिक करेंगे, पहले से लोड नहीं है, ऑन डिमांड मीन्स कि लेजी लोडिंग का कंसेप्ट यहाँ पर आ जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर एड्रेस मॉड्यूल लोड हो गया, राइट, ऑन डिमांड लोड होगा। तो ये होता है दोस्तों custom preloading strategy, right. I think आपको समझ में आ गया होगा कि क्या होता है preloading custom custom preloading strategy. फिर भी आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन हो तो दोस्तों हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और दोस्तों इसमें एक और कंसेप्ट आता है कि अगर हम चाहते हैं ऐसा सिनेरियो हमारे पास बन जाता है कि हमारा प्री लोडिंग में ही हम चाहते हैं कि कोई फीचर मॉड्यूल एप्लीकेशन लोड होने के बाद हमारे उस मॉड्यूल को दस सेकेंड या पंद्रह सेकेंड या कुछ सेकेंड या कुछ मिनट के बाद लोड हो अपने आप, तो उसको हम डिले कर सकते हैं। तो उसका डिले का कंसेप्ट आ जाता है, उसको मैं अगले वीडियो में बताऊंगा आपको कि कहाँ डिले लिखना होता है और कितना मिनट कितना सेकंड हम डिले कर सकते हैं। मीन्स कि एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया, हमें कहीं भी कोई क्लिक करने की जरूरत नहीं होगी, वो मॉड्यूल अपने आप उसने अब डिले होने के बाद उतने मिनट बाद अपने आप को लोड कर लेगा। तो उसको हम देखेंगे अगले वीडियो में। उसका ये होगा कि custom preloading with delay, right. तो, तो चलिए मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.